नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजिना उमकर्षप रामलीला ग्राउंड कमिटी ने इस साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रामलीला और दशेहरे के लिए नियोता भेजने का एलान किया है कमिटी का कहना है कि कॉंग्रस नेता जेपी ने जेपी अगरवाल ने फैसले का विरोध किया जिसके बाद सररक्षक पज से उन्होंने इस्तीफा दे दिया बीते साल देश में सत्ता के समीकरण तो बदल गए लेकिन रामलीला मैदान में बादशा बहादुर शाह जफर के जमाने से चली आ रही रामलीला की उत्सवी तस्वीर नहीं बदली प्रधान मंत्री मोदी की नामवजूदगी के सवाल पर जवाब इस विवाद के साथ सामने आया प्रधान मंत्री मोदी को रामलीला उत्सव में नियोते के सवाल पर दिल्ली की मशूर रामलीला ग्राउंड कमेटी में इस साल फिर से रोक टोक शुरू हुई तो कमेटी का पलड़ा मोधी के पक्ष में जुक गया कॉंग्रिस ने था जेपी अगरवाल का संरक्षक पद विवाद की बली चड़ गया मोधी को नियोते के सवाल पर विवाद पिछले साल भी उठा था दरसल बीते साल विजया दश्मी के वक्त पिएम मोधी सुभाश मैदान में तो सोनिया गादी और मनमोहन सिंग के साथ शामिल हुए लेकि नियोते के विवाद की वज़ा से राम लीला मैदान में उनकी खैर मौजूद की सवाल बन गए राम लीला कमेटी के संड़क्षक जेपी अगरवाल की मनशा को विवाद के पीछे की वज़ा बताए गया और किस्सा इस साल भी दोहरा पाता की कमेटी बढ़ गई जेपी अगरवाल पर आरोपों की तलवार तन गई कमेटी ने अपनी मीटिंग में डिसाइड किया कि मोदी साब को भी बूलाना, सोनिया जेपी अगरवाल ने राम लीला ग्राउन कमेटी के संड़क्षक पत से इस्तीफा दे दिया और राम लीला ग्राउन कमेटी ने एक सुर से साफ कर दिया कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को नियोते के खिलाफ कुछ भी मनजूर नहीं रोशनी ठोकने के साथ अमिछ चौधरी दिल्ली आज तक